नमस्कार, स्वागत है आपका Bihari news में। मैं रतन सेन भारती। आज हम बात करेंगे कोरोना वायरस के दूसरे टीके के बारे में। कोरोना की दूसरी लहर में सबसे ज़्यादा लोग संक्रमित हुए हैं। इस लहर में सबसे ज़्यादा लोगों की मौत भी हुई है। ऐसे में केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने कोरोना की स्थिति को लेकर अहम जानकारी दी है, जिसमें मंत्रालय ने कहा है कि 24 राज्यों में पिछले सप्ताह से सक्रिय मामलों में गिरावट दर्ज की गई है। इसके साथ ही मंत्रालय ने दो अलग-अलग वैक्सीन की खुराक दिए जाने पर भी स्थिति को स्पष्ट किया है। देश में कोरोना के प्रसार को कम करने के लिए जहां अधिकतर राज्यों में कड़ी पाबंदियां लगाई गई हैं, तो वहीं दूसरी तरफ अब सरकार की कोशिश है कि जल्द से जल्द वैक्सीनेशन की प्रक्रिया में तेजी लाई जाए। हालांकि इस बीच वैक्सीनेशन की कमी इस राह में जरूरी बाधा बनी है। कुछ लोगों ने जहां वैक्सीनेशन की एक डोज ली है, तो वहीं अब उसके मन में अब यह सवाल उठ रहा है कि क्या वे दूसरी डोज कोविशील्ड की ले सकते हैं, या फिर कुछ लोग जिन्होंने कोविशील्ड की पहली डोज ली है अब यह जानना चाहते हैं कि क्या वे रूस से आई स्पुतनिक वी की दूसरी डोज ले सकते हैं। इधर मंत्रालय ने कहा है कि देश में कोविड 19 की दूसरी लहर में प्रकोप में कमी आ रही है। सरकार ने यह भी कहा कि हमारा मानना है कि पाबंदियों में सार्थक ढील देने पर भी यह परिपाटी बनी रहेगी। वहीं एक सवाल के जवाब में मंत्रालय ने कहा कि अगर कोविड टीके की दूसरी खुराक में अलग टीका दिया जाता है तो उसके उल्लेखनीय दुष्प्रभाव होने की आशंका नहीं है। इसमें घबराने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन अधिक सतर्क रहने की ज़रूरत है। उन्होंने यह भी कहा कि कोविड 19 की जांच कई गुना बढ़ाई गई है, लेकिन पिछले तीन सप्ताह से भारत में साप्ताहिक संक्रमण दर में लगातार गिरावट देखी जा रही है। पिछले हफ्ते में 24 राज्यों में कोविड 19 के उपचाराधीन मरीजों की संख्या में कमी दर्ज की गई है। भारत में पिछले 20 दिनों में कोविड 19 के नए मामलों में लगातार गिरावट देखी गई है। इधर उत्तर प्रदेश के सिद्धार्थनगर में स्वास्थ्य कर्मियों की एक बड़ी लापरवाही का एक मामला सामने आया है, जिसमें बताया गया है कि जिले के बढ़नी प्रखंड स्वास्थ्य केंद्र पर टीकाकरण के दौरान 20 लोगों को पहली खुराक में कोविशील्ड जबकि दूसरी खुराक में कोवैक्सीन लगा दी गई। प्रशासन ने मामले की जांच के आदेश दिए हैं। आपको बता दें कि यह पूरा मामला औदही कला समेत दो गांवों में लगभग 20 लोगों के टीके की पहली खुराक कोविशील्ड लगाई गई, लेकिन 14 मई को दूसरी डोज लगाते समय स्वास्थ्यकर्मियों ने भारी लापरवाही बरतते हुए कोवैक्सीन लगा दी। टीका लगवा चुके राम सूरत को जब इस बात की जानकारी हुई तो वह भयभीत हो गए और जब उन्होंने केंद्र पर संपर्क किया तो इस गलती का खुलासा हुआ, जिसके बाद सब एक दूसरे पर आरोप लगाने लगे। इस लापरवाही के बारे में पूछे जाने पर मुख्य चिकित्सक अधिकारी डॉक्टर संदीप चौधरी ने इस बात को स्वीकार किया कि लगभग 20 लोगों को स्वास्थ्यकर्मियों की लापरवाही के चलते कॉकटेल टीका लगाया गया है। हालांकि जिन लोगों को वैक्सीन लगाई गई उनमें किसी में भी अभी तक कोई समस्या देखने को नहीं मिली है और ये अभी भी स्वस्थ हैं। इस दौरान उन्होंने यह भी बताया कि मौके पर वरिष्ठ चिकित्सकों की टीम भेजी गई थी, जिसने उसकी रिपोर्ट दे दी है और उसके आधार पर जिम्मेदार लोगों से स्पष्टीकरण मांगा गया है। घटना के दोषी लोगों के खिलाफ बड़ी कार्रवाई की जाएगी। चौधरी ने यह भी बताया कि स्वास्थ्य विभाग की टीम इन सभी लोगों की स्थिति पर नज़र बनाए हुए है। ऐसे में केंद्र सरकार की तरफ से भी यह कह दिया गया है कि दूसरी कंपनी का डोज लेने से दुष्परिणाम सामने तो नहीं आएगा, लेकिन हमें सतर्क रहने की जरूरत है। ऐसे में Bihari news आपसे अपील करता है कि आप जब भी कोरोना की दूसरी डोज लेने जाएं तो इस बात का ध्यान रखें कि आपने जिस कंपनी की पहली डोज ली है उसी कंपनी की दूसरी डोज ले। तो ये थी कोरोना वायरस के वैक्सीनेशन की प्रक्रिया में दूसरी डोज को लेकर जानकारी, जिसमें कहा गया है कि पहली अगर डोज आप किसी दूसरी कंपनी से लिए हैं तो आप दूसरी डोज जो है किस कंपनी से ले, यानी कि उसी कंपनी से आपको उस डोज को लेनी है। तो भारत सरकार की तरफ से ये कहा गया कि अगर आप दूसरी कंपनी से भी उस डोज को लेते हैं तो उसमें आपको सतर्कता बरतने की ज़रूरत है। बिहार और बिहार से जुड़ी हुई और भी ऐसे ही खबरों के लिए बने रहें Bihari news के साथ। मुझे दीजिए इजाज़त, धन्यवाद।